Dear friends, मैं आपको आज जलालोदिन रूमी के बारे में कुछ बताना चाहती हूँ रूमी एक ऐसे सूफी संत थे जिने दुनिया ने पागल समझा किताबों को पढ़ने और लिखने वाले रूमी कैसे एक मतवाले प्रेमी बन गए यह एक मज़िदार कहानी है आईए शिक्षक से सन्यासी बनने के उनके सफर में हम भी साथ हो लेते हैं और चकते हैं प्रेम का एक और नया स्वाद धार्मिक पिदवान जलालोदिन रूमी दुनिया के जाने माने कवी और सूफी संत बनने से पहले अपने अंदर एक ऐसे खालीपन के एसास से जूज रहे थे जो बयान नहीं किया जा सकता हालंकि रूमी के हजारों प्रशनसक और शिश्य थे फिर भी उन्हें ऐसा लगता था कि उनके जीवन में कुछ कमी है रूमी को अपनी प्राटनाओं का फल तब मिला जब शम्स तरवेज नाम के घुमकड दरवेश उनके जीवन में आई एक दूसरे से मिलने के बाद दोनों अच्छी तरह से यह समझ गए कि उनके भीतर इश्वर को जानने की एक जैसी ललक मौजूद है शम्स ने एक ऐसे शक्स की तलाश में पूरे मद्यपूर्व की यात्रा की थी जो उनके साथ को जेल सके कहा जाता है कि जब अस्त व्यस्त बालो वाले शम्स महां आए तो रूमी किताबों के धेर के पास बैठे कुछ पढ़ रहे थे शम्स तब ब्रेज ने उनसे पूछा तुम क्या कर रहे हो रूमी को लगा कि वह कोई अनपड अजनबी है इसलिए उन्होंने व्यंक पूरवक जबाब दिया मैं जो कर रहा हूँ उसे तुम नहीं समझ पाओगी यह सुनकर शम्स ने किताबों के धेर को जो रूमी की खुद की लिखी हुई थी उठा कर पास के एक तलाब में फैक दिया रूमी जल्दी से भाग कर उन किताबों को तलाब से निकाल लाए और यह देखकर हैनार रह गए कि वे सभी किताबे सूखी थी रूमी ने शम्स से पूछा यह सब क्या है शम्स ने जबाब दिया मौलाना इसे आप नहीं समझ पाएंगे फिर क्या था इस घटना के बाद से रूमी इस असभ्य से दिखने वाले गुमकड के गुलाम हो गए उन्होंने बड़ी उत्सुकता के साथ शम्स का अपने जीवन में स्वागत किया कहा जाता है कि शम्स ने रूमी को एकांतवास में 40 दिन तक शिक्षा दी इसके बाद रूमी एक बहतरीन शिक्षक और नयाधिश से एक सन्यासी बन गए रूमी के शिश्य और साथी शम्स से इर्शा करते थे उन्हें अपने दोस्त और गुरू के उपर शम्स का अधिकार जमाना पसंद नहीं था एक रात रूमी और शम्स आपस में बात कर रहे थे तबी शम्स को किसी ने पिछले दरवाजे पर बुलाया वह बाहर गए और उसके बाद उन्हें किसी नहीं नहीं देखा ऐसा कहा जाता है कि रूमी के बेटे अलाउदीन की मिली भगत से शम्स का कतल करवा दिया गया शम्स के बिछूडने के बाद रूमी बहुत परिशान हुए उनके उपर एक तरह का अध्यात्मिक उन्मात चा गया वह गलियों में नाशते हुए घूमते और सहच सुभाविक गाने गाते दीरे दीरे उनके इस नाच गाने ने समा प्रातना सभा का रूप ले लिया जिसमें उनके सारे शिश्य शरीक होने लगे समा एक तरह की प्रातना है जो नाशते गाते हुए की जाती है अब इसे दर्वेशों के द्वारा किये जाने वाले निर्ते के रूप में जाना जाता है जलालुदिन रूमी एक महान सूफी संत थे वह एक बेहत खुबसूरत इंसान है लेकिन आज की दुनिया में एक अंजाने से शक्स लगते हैं क्योंकि आज यहां सब कुछ एक हिसाब किताब बन गया है हर चीज एक सौदा है जहां हर चीज सौदे बाजी हो वहां रूमी या सूफी वाद बिलकुल फिट नहीं होते रूमी की एक प्रेम कहानी के बारे में भी पता चलता है रूमी को एक बार प्रेम हो गया वह अपनी प्रेमी का के दरवाजे पर गए और दरवाजा खटखटाया अंदर से एक महिला की आवाज आई कौन है रूमी ने जवाब दिया मैं रूमी तुम्हारा प्रेमी फिर कोई आवाज नहीं आई रूमी ने रोकर दर्वाजा खोलने की गुजारिश की लेकिन दर्वाजा नहीं खुला इसी तरह वे कई दिनों तक दर्वाजा खुलवाने की कोशिश करते रहे लेकिन दरवाजा नहीं खुला, कभी नहीं खुला रूमी गहरी निद्राशा में डूब गए उन्होंने अपना जीवन खत्म करने का फैसला कर लिया और पहाडों पर चले गए वहाँ उन्होंने एक दो महीने गुजारे फिर वे वहाँ वापिस लोट आए लेकिन अब वे बिलकुल अलग तरह की अवस्ता में थे एक बार फिर वह अपनी प्रेमिका के दरवाजी पर गए और दरवाजा खट खटाया अंदर से आवाज आई कौन है इस पर रूमी ने कहा तुम सिर्फ तुम रूमी अब कहीं नहीं है दरवाजा खुल गया और रूमी को अंदर बुला लिया गया सुफी परंपरा में इश्वर को हमेशा प्रेमी के रूप में देखा गया है दरवाजा केवल उन लोगों के लिए ही खुलता है जो अपने आपको खो चुके होते हैं रूमी ने भारत में काफी समय बिताया उन्होंने योग के उन सभी तरीकों को आजमाया जो उस वक्त भारत में मौजूद थे उनकी शमता कुछ ऐसी थी कि वे जहां भी कहीं गए सिर्फ योगियों से मिले कुछ ही हफ्तों में वे उनकी पूरी साधना का अनुभव प्रात्त कर लेते थे और फिर वे अगले योगी के पास चले जाते थे उनका यह सिलसिला चलता ही रहा एक बार रूमी मक्का जा रहे थे उनके साथ एक और दर्वेश यानी सूफी संत यात्रा कर रहे थे रोजाना रात में वे जब दोनों अराम करने और सोने के लिए जमीन पर लेटते तो दूसरा संत उठकर बैट जाता और प्रात्ना करने लगता एक दिन रूमी ने यह बात पता लगाने की कोशिश की कि वे दर्वेश किस चीज के लिए प्रात्ना कर रहा है क्योंकि प्रात्ना के दोरान उसके चहरे पर एक तरह की बिचेनी दिखाई देती थी उन्होंने सुना था कि वैस अक्ष अल्या सही है प्रात्ना कर रहा था कि एक दिन मैं इस देश का राजा बन जाओं रूमी को यह जानकर बड़ा धक्का लगा उन्होंने प्रात्ना के बीच में ही अपने साथी को रोका और कहा बेवकुफ तुम यह क्या कर रहे हो ऐसा लगता है कि तुम्हारी गरीबी तुम्हें मुफ्त में मिली है इसलिए तुम एक बार फिर से राजा बनने की गुहार लगा रहे हो मैं खुद एक राजा था काफी मुश्किलों और संगर्श के बाद अब मुझे ग्यान की प्रापती हुई है इसलिए मैंने एक फकीर बनना तै किया लेकिन लगता है कि तुम्हें यह गरीबी और फकीरी मुफ्त में मिली है इसलिए तुम एक बार फिर राजा बनने की कीवन में भी आपको बहुत सारे ऐसे मौके मुफ्त में मिलेंगे जो आपको उस परम सत्ता तक ले जा सकते हैं वे आपको उस परम सत्ता तक ले जाते लेकिन आप उनसे परिशान हो गए जो कुछ भी आपको दिया जाता है उसका सही इस्तेमाल करने की बजाए लोग बस हाला बातों को भोगते रहते हैं